हलो गाइस कैसे हैं आप मिरे नामे गौरावनी और वाचिंग दर साइन्स सिस्टम तो दोस्तो पिछली वीडियो में मैंने आपको दुनिया के 5 सबसे खुबसूरत रोबोट्स के बारे में बताया था और आज आपको इस वीडियो में चानने को मिलेगा कि कैसे उन कोस्मेटिक प्रोड़ेट्स को बनाया जाता है जिने हर मैला जादा अकरशक दिखने के लिए रोजाना लगाना पसंद करती है जैसे कि पेर अन लवली जो की हर घर गर में फिमस है और लेपिस्टिक जो की हर मैला लगाती है या पिर वहें नेल पॉलिज और मस्कारा जो की उनकी खुबसूरती को बढ़ाता है इन सब का प्रोड़क्शन आपको इसी एक वीडियो में जानने को मिलेगा तो इसी लिए बिना स्किप्ट करें पूरी वीडियो को आखित तक जरूर देखना लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे जिएकर लास स्क्राइब बटन को तबा कर बाजू में आने वाले पैल आइकन पर क्लिक करके और के बटन को जरूर स्लेट कर लेना उचलिए करते हैं इस वीडियो का शुभारम नमबर वन पर है नेल पॉलिश मेकिंग दोस्तो हम सब जानते हैं कि महिलाओ को नेल पॉलिश लगाना कितना पसंद होता है महिलाओ के कॉस्मोटिक प्रड़िस में से नेल पॉलिश एक ऐसा प्रड़क है जिससे वे अपने नाकूनों को एक नया रंग रूप परदान करती है चले देखते हैं कि कैसे बनती है ये नेल पॉलिश इस नेल पॉलिश को बनाने के लिए सबसे पहले कलर सिलेक्शन किया जाता है ताकि एक अलग तरीके के कलर की नेल पॉलिश को बनाया जा सके अब जिस भी color को select किया जाता है उसकी nail polish को एक छोटे से amount बना कर पहले ही test के ले जाता है जिसमें सबसे पहले powdered color और suspension base को मिलाया जाता है जिससे कि उसे एक constant color मिल तके इसके बाद इस nail polish में liquid polymer को मिलाया जाता है ये polymer nail polish को अच्छी consistency देता है जिससे कि ये nail polish अच्छी तरीके से नाखोनों को चिपकन लायक हो जाती है अब इस nail polish को test किया जाता है एक बार test में पास हो जाने के बाद इसे बड़े amount बढ़ाने के लिए बड़ी मातरा में powdered color और suspension base को liquid polymer के साथ मिलाया जाता है और तयार होने के सुरंच बाद इसे filling compartment में भेज दिया जाता है जहां पर कास की सीशियां conveyor wedge पर एक line में आ जाती है इसके बाद इन सीशियों में एक metal ball को डाला जाता है जो की nail polish को मिलाने और liquid form में बनाये रखती है और इसके बाद इन सीशियों में nail polish भरी जाती है और जहां एक तरफ इन यह nail polish बनती है वहीं दूसरी तरफ nail polish के brush को बनाया जाता है बाद में इन brush को nail polish की cap पर लगा कर उन से सीशियों को बंद कर दिया जाता है और अब यह nail polish finally बनकर तयार हो जाती है जिसे market में बेचने के लिए भेज दिया जाता है नमबर दो पर है लिपिश्टिक making machine दोस्तों लिपिश्टिक एक ऐसी चीज है जो कि महिलाओ की beauty में चार चांद लगा देती है एक अच्छी लिपिश्टिक बनाने के लिए जरूरे ingredient जैसे की wax, color pigment और moisturizer होते है सबसे पहले वरकर इन सभी चीजों को एक निश्चित अनुपात में सोल कर अलग-अलग रख लेते हैं ज्यादा तर लिपिश्टिक कंपनी यह नहीं चाहती है कि उनके लिपिश्टिक बनाने का formula लेख हो क्योंकि दोस्तों एक छोटे सी गलती किसी लाको के brand को road पर लाने के लिए काफी है लेकिन दोस्तों कुछ देर बाद back moisturizer और pigment का यह mission liquid रूप में आ जाता है इसके बाद इसमें एक gel को मिलाया जाता है यह gel lipstick को लगाने में असान और सचा के लिए अनुकूल बनाता है अब इसके बाद इस mixture को blend करके इसमें color paste मिलाया जाता है जिसे machine और rulers के दुआरा काफी गाड़ा बना दिया जाता है और यह काफी consistency पाने के साथ साथ creamy भी हो जाता है और फिर एक worker इस पूरे paste को एक filling machine में डाल देता है जो कि इस paste को छोटी छोटी शीशियों में डाल देती है और आगे conveyor belt पर छोड देती है जो कि 5 फूर्ट लंबी cooling tunnel से होते हुए बजरती है और इस lipstick को एक दूसरी conveyor belt पर होते हुए इसके असली डिबियों में अंदर की और डाल देता है और finally यह lipstick बनकर सैयार हो जाती है और कुछ final test पर इसे market में भेज देता है नमर तीन पर है mascara making machine दुनिया भर की लड़कियां इससे अपनी eyebrows को गहरा रंग देती है और अपनी beauty को और अधिक निखारती है लेकिन दोस्तों mascara को बनाने के लिए 3 चीजों का यूज किया जाता है जो कि है wax, mortar और pigment मशकारा को बनाने के लिए सबसे पहले एक tank में base oil के साथ vitamin E और दूसरे chemical compounds को मिलाया जाता है जो कि इसे effective और smooth बनाता है इसके बाद इस paste को 70 degree Celsius की ताफमान पर गरम किया जाता है जैसे ही इसकी wax बिगलने लगती है सबी इसकी blending process स्टार्ट करती जाती है जिसके बाद इसके पानी को 86 degree Celsius पर गरम करके इस paste में MLC5 नामका एक chemical मिलाया जाता है जिससे मशकारा लंबे समय तक gold और thick condition में रहता है और इसी process के बाद यह मशकारा finally तयार हो जाता है और कुछ quality test हो जाने के बाद इस मशकारे को filling machines की help से इन बोतलों में भर दिया जाता है जिन पर बाद में caps और brushes को लगा कर सील कर कर दिया जाता है और यह मशकारा ready हो जाता है किसी की eyebrow की चमक बढ़ाने के लिए और अब बिना देर किये आपको बताते हैं इंडिया की best filling piss cream यानि की fair and lovely के बारे में दोस्तों इस cream को बनाने के लिए सबसे पहले container में beauty related hydrox cream के साथ satile alcohol, steric acid और अन्ने chemical compounds को एक साथ मिलाया जाता है उसके बाद एक बड़े container में distilled water मिलाया जाता है और अब इन दोनों container को 75 degrees Celsius के ताफमान पर गरम करके इनके धकन को बंद कर देते हैं क्योंकि इसके खुला रहने से काफी सारे जरूरी compound भाब बनकर उड़ जाने का ख़तरा बना रहता है 15 मिनट बाद यह paste liquid form में आ जाता है और फिर लगातार blending process जारी रखते हुए इन दोनों paste को एक बड़े tank में mix कर जिया जाता है और कुछ समय बाद paste cream का अजली compound बनकर तयार हो जाता है और इसमें एक अच्छी खुशुगू के लिए added fragrance को मिलाया जाता है जोगी pair and lovely में एक अच्छी सुगंद को देता है इसके बाद यह cream पूरी तरीके से बनकर ready हो जाती है जिसे packaging machine दुआरा pair and lovely की tubes में एके करके भढ़ दिया जाता है जिसके बाद यह tube conveyor beds के जरिए उस machine तक लाई जाती है जहाँ पर इसको package में pack कर दिया जाता है तो लेजे दोस्तों finally तयार हो गई है आपकी pair and lovely cream तो दोस्तों आज आज आपको the time system के जरिए अलग-अलग cosmetic products के manufacturing processes के बारे में पता लगा और आपको किस product का production सबसे अच्छा लगा कमेंट करके जुरूर बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करके इसे अपने दोस्तों को शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलना इसी के साथ ऐसी amazing science, space और technology से जुड़ी ही वीडियोस पाने के लिए नीचे दिये गए लाल subscribe बटन को दबागर आने वाले बैल आइकन का क्लिक करकर आल का बटन जरूर से लट कर लेना जिससे कि आपको नई वीडियो मिले वो भी सबसे बहले इसी के साथ मैं गौरब मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए